बेल्कुन टु माई चैनल आज हम बनाएगे मीठे चावल उसके लिए चाहिए हमें 500 गराम चावल यह भीगे हुए हैं पूड कलर आधा नारियल और किश्मिश अब उसके बाद दो गिलास गरम पानी गरम पानी होने के बाद अब इसमें दो चम्मच देशी घी डालना है घी डालने के बाद अब इसमें नारियल डालना है जो थोड़ा सौफ्ट हो जाए अब देखिए हमारा गरम पानी हो चुका है अब इसमें फूर कलर डालने के बाद अब इसमें चावल डालने को कि अब फूर कलर डालने के बाद अब इसमें एक पहला पाया सौफ्टाब का रोसरी बेर का अब वीड़ा अब पूर क नारीक Safa कटोरी चीने अब इसको फिलाने के बाद अब हम इसको खोलें एक सीटी आ चुकी है अब हम इसको खोल के देखेंगे देखें हमारे चावल कितने अच्छे लग रहे हैं अब हम इसको प्लेट में निकालते हैं देखें कितने अच्छे लग रहे हैं खिले खिले बने हमारे चावल आप भी अपने घर में बनाएं और आपने परवाय को ठिलाएं कितने अच्छे लग रहे हैं अच्छे लग रहे हैं अच्छे लग रहे हैं